हेलो स्टूडेंट्स, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम डायरेक्टरेट ऑफ एजुकेशन की तरफ से दी जाने वाली वर्कशीट नंबर 28 करेंगे, जो कि class 8 की है और सब्जेक्ट है इंग्लिश। ये वर्कशीट 18 जनवरी 2021 की है। तो आइए करते हैं आज की वर्कशीट। वर्कशीट में सिर्फ आज हम क्वेश्चन आंसर्स करेंगे। तो आइए देखते हैं आज की वर्कशीट। तो फर्स्ट क्वेश्चन में बेटा यहाँ पे कुछ, अ, लाइंस दी गई है, सेंटेंस दिए गए हैं जिन्हें सीक्वेंस वाइज करना है। तो आइए करते हैं। तो सबसे फर्स्ट पर आएगा 6, फिर 5, 8, 3, 1, 2, 7, 4। तो इस तरह से आप इन सारे सेंटेंस को अरेंज करेंगे। पहले 6 लिखेंगे, फिर 5, 8, 3, 1, 2, 7, 4। आइए अब हम करते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। देखते हैं क्या दिया गया क्वेश्चन में। बेटा फिलिंग द ब्लैंक्स है, यहाँ पर कुछ ऑप्शंस दिए गए उन्हें हमें सेलेक्ट करना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन में आएगा it might kick and beat, ये क्या कर सकता है, किक मार सकता था। सेकंड क्वेश्चन में देखिए, सेकंड क्वेश्चन में क्या आएगा, Jory marvel at the expected of him, second में आएगा बी पार्ट। थर्ड क्वेश्चन में आंसर देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन का आंसर बेटा हम अभी नेक्स्ट करेंगे, पहले हम फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, फोर के अंदर आएगा बेटा the phone belong to him, the question का आंसर आएगा the phone belong to him. Next fifth का आंसर भी हम बेटा बाद में करेंगे। अब हम करते हैं सिक्स में। सिक्स में देखो find a words the above passage with in mean, यहाँ पे कुछ वर्ड्स दिए गए हैं उनसे रिलेटेड हमें मीनिंग ढूंढना है पैराग्राफ में से। तो आइए देखिए फर्स्ट में आ जाएगा लाइट अ हेडेड, फर्स्ट में आ जाएगा लाइट अ हेडेड। सेकंड में देखिए क्या आएगा डेगलिंग, सेकंड में क्या आ जाएगा dangling, D A N G L I N G. बेटा अब हम करते हैं थर्ड एंड फिफ्थ का आंसर। तो आइए करते हैं थर्ड एंड फिफ्थ का आंसर। देखिए थर्ड क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा बेटा, father said that a fawn would follow if it had first been carried. First third का आंसर हो जाएगा the father said that a fawn would follow if it had first been carried. Fifth का आंसर देखिए, it wanted to love and play with him, वो क्या करना चाहता था, उसके साथ फोन के साथ में लव करना चाहता था, उसको उसके साथ में प्ले करना चाहता था। तो आज की वर्कशीट कंप्लीट होती है बेटा, इसका एक्सप्लेनेशन जल्द ही उसका वीडियो भी आपके लिए आएगा। तो आज की वर्कशीट कंप्लीट करके अपने टीचर से चेक कराइए और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। Thank you.